मदर डेयरी ने एक बार फिर अपने दूध की कीमतों में इजाफा किया है।
ग्यारह महीने से जारी किसान आंदोलन की आखिरकार जीत हुई है।
एलपीजी सिलेंडर पचास रुपए और महँगा हो गया है।
बिहार की राजनीति में बड़ा फेरबदल देखने को मिल रहा है।
मैरिटल रेप पे कोर्ट का ये बयान।
कंपनी ने फुल क्रीम दूध पर जहाँ एक रुपया तो वहीं टोकन दूध पर दो रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की है। नई कीमतों के बाद हर लीटर फुल क्रीम दूध के लिए अब चौंसठ रुपये और टोकन वाले दूध के लिए पचास रुपये प्रति लीटर चुकाने होंगे। यह नई दरें सोमवार से लागू हो गई हैं। कंपनी का कहना है कि लागत बढ़ने के चलते उसे मजबूरन कीमतों में बढ़ोतरी करनी पड़ रही है। दिल्ली एनसीआर में रोज़ लगभग तीस तीस लाख लीटर दूध सप्लाई करने वाली मदर डेयरी ने इस साल दूध की कीमतों में यह चौथी बार बढ़ोतरी की है। अभी अक्टूबर में ही मदर डेयरी ने दूध के दाम बढ़ाए थे। इससे पहले मार्च और अगस्त में दूध के दामों में बढ़ोतरी की गई थी। अब इस बात की संभावना है कि मदर डेयरी को देखते हुए बाकी दूध सप्लाई कंपनियाँ भी अपनी कीमतों में बढ़ोतरी कर सकती हैं। आपको बता दें कि अक्टूबर में अमूल ने भी फुल क्रीम दूध और भैंस की दूध की कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की थी। दूध की कीमतों में बढ़ोतरी घरेलू बजट को प्रभावित करेगी, क्योंकि इस वक्त महंगाई दर अब भी पहले के मुकाबले काफ़ी ऊपर बनी हुई है। बच्चों में कुपोषण के लिए खाने की पौष्टिक चीज़ों का महंगा होना सबसे महत्वपूर्ण कारण है। महंगाई के आसमान छूने से और दूध दही जैसी चीज़ों के लगातार महंगे होने से आम आदमी के सामने अब नई मुश्किल खड़ी हो गई है। आपको बता दें कि अभी भी देश की सत्तर फीसदी आबादी पौष्टिक भोजन खरीद पाने में विफल है। इसके अलावा पेट्रोल डीजल के दाम तो पहले से ही इतने बढ़ गए हैं कि आम आदमी का बजट बिगड़ चुका है। ऊपर से बेरोज़गारी का आलम है। ये सब मुद्दे एक दूसरे से जुड़ते हैं और इसके चलते आम आदमी का जीना मुश्किल होता जा रहा है। ऐसी और वीडियोस के लिए देखते रहिए NewsClick dot in.